36 गड़ के लक्षमनेशर मंदीर के बारे में रोचक तक्तिया 36 गड़ के खरोद में लक्षमनेशर महादेव मंदीर मौजुद है जिसे प्रदेश का कासी भी कहा जाता है इस मंदीर में लाक्षिद्रो वाले सिलिंग की स्थापना की गई है यह मंदीर अपने आप में बेहत अद्भूत है ऐसा माना जाता है कि रावान को मारने के बाद लक्षमन ने अपने भाई राम जी से इस मंदीर की स्थापना करवाई थी कहते हैं कि भगवार राम ने यहाँ पर खर और दुसन का वद किया था इसलिए इस जगह का नाम खरोत के नाम से जाना जाता है सीवरी नरायन से तीन किलोमटर दूर इस स्थापना स्वयम लक्षमन जी ने की थी इस सीवरी नरायन से तीन किलोमटर दूर इस स्थापना स्वयम लक्षमन जी ने की थी इसमें से एक खीदर ऐसा है जिसमें जल हमेसा भरा ही रहता है जिसे अक्षे कुन भी कहा जाता है सिलिंग पर चड़ाया जल मंदिर के पीछे इस्थित कुन में चला जाता है क्योंकि ये कुन कभी नहीं सुकता है सिलिंग जमीन से करीब 30 फिट उपर है और इसे स्वयम भूलिंग भी कहा जाता है इसलिए इस जगह को 36 गाट राचे की काती सीव धाम भी कहा जाता है